साथियों, महान तेलुगु कभी, स्री गुराजाडा अप्पाराव, गुराजाडा अप्पाराव ने कहा था? सौन्त लाभं कौन्त मानुकु, पवरु गुवाडि की तोडु पाडवोय, देश मंटे मट्टी कादोई, देश मंटे मनुशलोय, यानि हम दूसरों के काम आएं, ये निश्वार्थ भाव हमारे भीतर रहना चाहिए, राष्ट सिर्मित्ती, पानी, कंकड, पत्तर से नहीं बनता, बलकि राष्ट का अर्थ होता है हमारे लोग, कोरोना के विरूद लड़ाई को संपुर्ण देश ने इसी भावना के साथ लड़ा है। आज जब हम बीते साल को देखते हैं, तो एक व्यक्ति के रूप में, एक परिवार के रूप में, एक राष्ट के रूप में, हमने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ देखा है, जाना है, समझा है। आज भारत जब अपना टीर का अकरण अभ्यान शुरू कर रहा है, तो मैं उन दिनों को भी याद कर रहा हूं। कोरोना संकड का वो दौर, जब हर कोई चाहता क्या कि कुछ करें, लेकिन उसको उतने रास्ते नहीं सुचते थे। सामान्य तोर पर बिमारी में पूरा परिवार बिमार व्यक्ति की देख़ाल के लिए जुड़ जाता है। लेकिन इस बिमारी ने तो बिमार को ही अकेला कर दिया। अनेकों जगह पर छोटे छोटे बिमार बच्चों को मा से दूर रहना पड़ा। मा परेशान रहती थी, मा रोती थी, लेकिन चाकर भी कुछ कर नहीं पाती थी। बच्चे को अपनी गोद में नहीं ले पाती थी। कहीं बुजुर्ग पिता, अस्पतान में अकेले अपनी बीमारी से संगर्स करने को मजबूर थे। संतान चाहकर भी उसके पास नहीं जा पाती थी। जो हमें छोड़ कर चले गए, उनको परंपरा के मुताबिक वो बिदाई भी नहीं मिल सकी, जिसके वो हकदार थे। जितना हम उस समय के बारे में सोचते हैं, मन सिहर जाता है, उदास हो जाता है, लेकिन साथियों संकर के उसी समय में, निराशा के उसी बातावर में, कोई आशा का भी संचार कर रहा था। हमें बचाने के लिए अपने प्राणों को संकर में डाल रहा था। हमारे डॉक्टर, नर्स, परामेडिकल स्टाफ, एम्मिलर्स ड्राइवर, आशा वर्कर, सभाई कर्मचारी, पूलेस के साथ ही और दूसरे फ्रंट लाइन वर्कर्स, उन्होंने मानवता के प्रती अपने दाइत्व को प्रात्विक्ता दी। इन में से अधिकाउश, तब अपने बच्चों अपने परिवार से दूर रहे, कई कई दिन तक घर नहीं गए, सेंकडों साथी ऐसे भी है, जो कभी गर मापस लोटी नहीं आ पाई। उन्होंने एक एक जीवन को बचाने के लिए अपना जीवन आहुत कर दिया। इसलिए आज कोरोना का पहला टीका, स्वास्त सेवा से जुड़े लोगों को लगाकर, एक तरह से समाच अपना रून चुका रहा है। ये टीका उन्हों सभी साथ्यों के प्रती कृतज्य राष्ट की आदरांजली भी है। झाल झाल